जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम आप लोग को बताएंगे कि साल 2021 का दूसरा और अंतिम चंद्र ग्रहण 19 नवंबर 2021 को लगने वाला है। तो यह चंद्र ग्रहण का सही समय कब होगा, चंद्रग्रहण कब से शुरू होगा, कब समाप्त होगा, उसका सही समय बताएंगे। साथ ही साथ हम बताएंगे कि चंद्रग्रहण के दौरान गर्भवती महिला को किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि थोड़ी सी लापरवाही भी आपके पेट में पल रहे शिशु पर बुरा प्रभाव डाल सकती है, लापरवाही हो सकती है नुकसानदेह। तो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से प्रेग्नेंट लेडी को क्या सावधानियां बरतनी है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे।
चंद्र ग्रहण ज्योतिष दृष्टिकोण से ऐसी घटना है जिसका असर हर व्यक्ति के जीवन पर होता है, मगर कुछ ऐसे लोग होते हैं जिन्हें बेहद सतर्कता बरतनी चाहिए, खासतौर पर गर्भवती महिलाओं को, क्योंकि ग्रहण का असर उनके साथ साथ गर्भस्थ शिशु पर पड़ सकता है, जिसके चलते उन्हें दिक्कत उठानी पड़ सकती है। चंद्र ग्रहण पर 19 नवंबर को कोई भी मांगलिक या शुभ कार्य नहीं करना है। आपको मन में ही इष्ट देव की आराधना करनी चाहिए। चंद्र ग्रहण 19 नवंबर की सुबह ग्यारह बजकर चौंतीस मिनट से शुरू होगा और शाम पाँच बजकर तैंतीस मिनट पर पूरा होगा। यह चंद्रग्रहण भारत में उपछाया के रूप में दिखेगा। उपछाया चंद्रग्रहण का सूतक मान्य नहीं होता है, इसलिए सूतक काल के दौरान कोई भी कार्य करने की मनाही नहीं होगी, क्योंकि सूतक काल मान्य नहीं होगा भारत के लिए। ज्योतिष का मत है कि गर्भवती महिलाओं को ग्रहण काल में कुछ नियमों का पालन अवश्य करना चाहिए, जिससे गर्भ में पल रहा शिशु स्वस्थ रहे। तो चलिए जानते हैं गर्भवती महिलाओं को क्या सावधानियां बरतनी है। ग्रहण काल में गर्भवती महिलाएं घर पर ही रहे। ग्रहण में चंद्रमा को ना देखें, इससे बच्चे पर बुरा प्रभाव पड़ता है। नुकीलीदार चीज़ें जैसे चाकू, कैंची, सुई, धागे का इस्तेमाल नहीं करें, उपयोग ना करें। ग्रहण के दौरान ना तो कुछ खाए, ना ही पिए, ना ही सिलाई करें। मुंह में तुलसी दल रखकर हनुमान चालीसा का पाठ अवश्य करें। ग्रहण समाप्त होने पर शुद्ध जल से स्नान करें। मान्यता है कि ग्रहण के दौरान चांद का गुरुत्वाकर्षण बहुत अधिक होता है, ऐसे में गर्भवती महिलाओं को ग्रहण नहीं देखना चाहिए। ग्रहण के समय महिलाओं के शरीर में हार्मोनल बदलाव होते हैं, उन्हें बेचैनी, पसीना और कमजोरी हो सकती है, लेकिन घबराने की बात नहीं है। ग्रहण काल में गर्भवती महिला अपने पास एक नारियल पानी वाला अवश्य रखें, इससे ग्रहण का बुरा असर नहीं पड़ता है। ग्रहण काल में जप, ध्यान आदि करती रहें। इष्ट देव के मंत्रों का मन ही मन जाप करना चाहिए। उम्मीद करती हूँ कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। इसके बावजूद अगर साल 2021 का अंतिम जो चंद्र ग्रहण 19 नवंबर को लगने वाला है, उससे जुड़ी कुछ जानकारी आपको चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई दूंगी।